नमस्कार दोस्तों, आपका Pragati Media टीम में आपका एक बार स्वागत है। दोस्त, दोस्तों 2022 में इलेक्शन आने वाले हैं। इलेक्शन को लेके हर किसी के मन में एक विचार बना हुआ है, मीडिया वालों के मन में भी एक विचार बने रहते हैं। आज हम जिस जिस टॉपिक पे वीडियो बनाने जा रहे हैं, यह टॉपिक यही है कि जो Reporting में अभी फ्रेश आए हैं, जो नई नई ज्वाइनिंग हुई है उनकी, वह इलेक्शन के टाइम पे किस तरह की Reporting कर सकते हैं। इलेक्शन के टाइम पे काफ़ी मुद्दों पे हमें चर्चा रखनी पड़ती है, काफ़ी टॉपिकों को हमें सर्च करना होता है, हर मुद्दे को हमें जांच पड़ताल के बाद ही बताना होता है, क्योंकि हम जो बता रहे हैं, जो Reporting हम करेंगे, उससे समाज पे बहुत फर्क पड़ता है। इलेक्शन के टाइम पे दो ही ऐसे लोग होते हैं जिनके ऊपर काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी होती है, एक होता है पुलिस प्रशासन और एक होता है मीडिया। प्रशासन जो कि व्यवस्था को संभालता है और मीडिया जो कि व्यवस्था को समाज तक पहुंचाता है। इन बातों को हमको ध्यान देना चाहिए, इन बातों को हमें सोचना चाहिए, समझना चाहिए, तभी हमें अपनी कोई भी मुद्दा समाज के बीच में रखना चाहिए। आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। जो अनुभवी होते हैं, जो मीडिया में ऑलरेडी काफ़ी समय से कार्य कर रहे हैं, उनको पता होता है कि इलेक्शन के टाइम पे या वोटिंग के टाइम पे हमें किस तरह Reporting करनी होती है। लेकिन जो व्यक्ति नए ज्वाइन होते हैं उनको नहीं पता होता है कि हमें इलेक्शन के टाइम पे किस तरह Reporting करनी है या किस तरह से हमें लोगों को बताना है। आज हम इन्हीं चर्चाओं में हम बात करेंगे। इसके बारे में हमने गूगल पे, यूट्यूब पे काफ़ी सर्च किया, लेकिन हमें किसी भी तरह की कोई जानकारी नहीं मिली है। आज हम जो भी आपको जानकारी देंगे वह हमारी मीडिया टीम के द्वारा हम आपको यह जानकारी दे रहे हैं। अगर आपका कोई सुझाव है तो आप डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर है, आप हमसे व्हाट्सएप पे आप अपना कोई भी सुझाव हमें दे सकते हैं। तो आपको देखिए, सबसे पहले अगर आप फ्रेशर हैं, फ्रेश हैं, तो आपको हम कुछ टॉपिक लिखवाते हैं। आप टॉपिक लिखें कि आपको किन टॉपिक पर Reporting करनी है। हम हर टॉपिक के बारे में एक एक करके चर्चा करते जाएंगे। आपको कोई भी बात नहीं समझ में आए तो आप मेरे को व्हाट्सएप पे या कॉल के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। सबसे पहली बात कि आप अपने मुद्दे कुछ लिख लें। अगर आप किसी की Reporting करने जा रहे हैं, अगर आप सपोज किसी का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं, किसी नेता या किसी अधिकारी का, तो एक लेटर पैड पे जो मीडिया आपको प्रोवाइड कराती है, या अगर आपके पास नहीं है तो आप खुद के लेटर पैड पे आप अपनी एक एप्लीकेशन या उसे हिंदी में आप कोई अपना एक जानकारी, आप किसी अधिकारी को इंटरव्यू लेने जा रहे हैं, एक एप्लीकेशन उनको लिखें कि आप उस बारे में आप उनसे कुछ पूछताछ करना चाहते हैं, उसके लिए वो पाँच से दस मिनट का जो भी अपना समय होता है वह आपको दें। अब डायरेक्ट उनके पास ना जाएं, क्योंकि हर अधिकारी या कोई भी इस समय बिजी होते हैं, इसलिए आप पहले उनको एप्लीकेशन दें। अब आ जाती है कुछ मुद्दों पे बात, कुछ टॉपिक पे बात। हम आपको कुछ टॉपिक बताते हैं, इस टॉपिक पे आप अपनी एक Reporting कर सकते हैं।
पहला है दोनों पार्टियों में आप कंपेयर करें। जितनी पार्टी हैं आपके अंदर, जहां आपके जो क्षेत्र है, आपका जो राज्य है, आपका जो जिला है, वहां पे जो भी पार्टी है, जैसे बीजेपी, भाजपा, सॉरी भाजपा या फिर बीएसपी या आम आदमी पार्टी, जो भी पार्टी है आपके कांग्रेस, जो भी पार्टी कार्य करती है, वो कितना स्ट्रांग है, कितनी उसकी पावर है, उसके जो नेता है वो कितने स्ट्रांग है, इसके ऊपर आप एक अपने टॉपिक बना सकते हैं। हर टॉपिक के बारे में हम जानकारी अलग देंगे बाद में भी कि टॉपिक पे आपको जानकारी किस तरह बनानी है। अभी हम आपको टॉपिक लिखवा रहे हैं। तो जितनी पार्टी हैं आप उसमें कितना स्ट्रांगनेस है ये आप बता सकते हैं। आप कंपेयर कर बता सकते हैं कि सभी पार्टियों में कंपेयरिंग बता सकते हैं कि ये पार्टी ये इतना है। कंपेयरिंग आप समझते होंगे कि सब में कितना अलग अलग है, कितना जो कितनी पावरफुल है और कितने उनमें रैली वगैरह या जो भी चीज़ होती है उनके बारे में आप कंपेयरिंग बता सकते हैं। आप पब्लिक रिव्यू ले सकते हैं। आप अगर आपके पास मीडिया माइक है, मीडिया माइक बहुत ज़रूरी होता है। मीडिया माइक से क्या होता है कि अगर आप बाहर Reporting करने जा रहे हैं तो आपके पास अगर मीडिया माइक है तो आपकी एक पहचान बनती है कि आप एक रिपोर्टर हैं। भले से आपके पास आई कार्ड हो या ना हो, लेकिन आपके पास मीडिया माइक रहता है तो एक पहचान बनती है कि आप रिपोर्टर हैं। और मीडिया माइक भी बहुत अच्छे अच्छे आने लगे हैं जो आपके फ़ोन में भी कनेक्ट हो जाते हैं। अगर आपके पास कैमरा नहीं है तो आप फ़ोन के द्वारा भी अपनी Reporting कर सकते हैं। जैसे अभी हम जो Reporting कर रहे हैं, हम एक माइक के द्वारा ही Reporting कर रहे हैं, तो बहुत सारे फीचर्स आने लगे, टेक्नोलॉजी काफ़ी फास्ट हो गई है। तो आप मीडिया माइक के द्वारा Reporting करते हैं तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा, बेस्ट ऑप्शन रहेगा। एक पब्लिक रिव्यू लेने के लिए मीडिया माइक बहुत कंपलसरी हो जाता है। आप आ जाता है अपना अपना जो लास्ट मत होता है वो आप लास्ट में दें। काफ़ी लोग होते हैं जो Reporting करने करते ही अपने बारे में पहले बताने लग जाते हैं, भैया हमें ये पसंद नहीं आ रहा, हमें ये अच्छा नहीं लग रहा। आप ये सब ना करें, आप पहले लोगों की राय जानें, अपना पद लास्ट में दें कि लोगों का क्या डिस्कशन है, क्योंकि आप एक रिपोर्टर हैं, आप लोग समाज को एक जानकारी प्रदान कर रहे हैं लोगों के बीच में से। आप कोई अपनी जानकारी अगर किसी के बारे में अगर आप खिलाफ बोलेंगे या किसी के बारे में आप बोलेंगे कि ये व्यक्ति नहीं सही है या ये व्यक्ति नहीं है, पॉइंट करेंगे, तो ये कहीं ना कहीं गैरकानूनी हो जाता है। कोई भी पार्टी है कितना कार्य कर रही है, कितना कार्य उसने किया है पाँच सालों के अंदर या आगे पिछले टाइम में उसने और आगे कितना कार्य करेगी, यह आप बता सकते हैं। कितनी पार्टी का, किस पार्टी का कितना बजट है ये आप बता सकते हैं। किस कौन सी पार्टी कितनी स्ट्रांग है ये आप बता सकते हैं। और रैली उनकी परफॉर्मेंस कितनी हो रही है, मतलब जो उनकी रैली वगैरह निकल रही है उनकी क्या परफॉर्मेंस है उसके आप उसके बारे में आप बता सकते हैं। किसका क्या ओपिनियन है, किसके क्या मत हैं उसके बारे में आप बता सकते हैं। और लेडीज़ परफॉर्मेंस या फिर आप कह सकते हैं जो महिला हैं उनका क्या सहयोग है किस पार्टी को, ये आप बता सकते हैं। यहाँ पे करीबन आठ से दस टॉपिक है, आप आप इनको एक बार टॉपिक लिख लें और इसके बारे में हम एक एक करके चर्चा करते जा रहे हैं। ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो रही है लेकिन आपको Election Time में काफ़ी यूजफुल हो जाएगी आपको Reporting करने में।
देखिए, सबसे पहला टॉपिक आ जाता है कि पार्टी कौन सी स्ट्रॉन्ग है, इसके बारे में हम कैसे Reporting करें। देखिए, Reporting करने का तरीका जो हमने पहले की वीडियो बताई हुई है, आप हमारी जो ऑलरेडी जो दो वीडियो बनी हुई है उसमें आप देख सकते हैं कि Reporting करते समय किन बातों को ध्यान देना चाहिए। हम यहाँ पर डायरेक्ट बात करेंगे, दोनों पार्टी, अगर कोई भी पार्टी है स्ट्रॉन्ग है, इसके बारे में आप ये जानें कि जो पाँच साल गया है या कितने जो भी पिछले, अगर कोई जैसे बीजेपी रही है इस बार, तो उससे पहले अगर कोई समाजवादी पार्टी है उसने क्या काम किया था और बीजेपी अभी क्या काम कर रही है और लोगों की क्या राय है, लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, कितनी पार्टी कितनी स्ट्रांग है, इसके बारे में आप लोगों की जान, जानकारी लेके आप अपनी एक news बना सकते हैं। कंपेयर कर सकते हैं, कोई भी पार्टी है उनके बीच में कंपेयरिंग कर सकते हैं। जैसे समाजवादी पार्टी का बीजेपी का करें तो योगी जी हैं, अखिलेश जी हैं, तो अखिलेश जी अभी जोरों शोरों से लगे हुए हैं, योगी जी भी लगे हुए हैं, तो दोनों अपने क्या-क्या पावर दिखा रहे हैं, अपने इलेक्शन के लिए वो क्या-क्या काम कर रहे हैं, वो योगी जी क्या काम कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी क्या काम कर रही है, ये दोनों में कंपेयरिंग बता सकते हैं कि इन्होंने अपने इस ज़िले में यह कार्य किया, इन्होंने अपने ज़िले में यह कार्य किया, दोनों में कंपेयर बता सकते हैं। पब्लिक रिव्यू लेना बहुत कंपलसरी हो जाता है। पब्लिक रिव्यू के लिए आप वोटिंग करवा सकते हैं, आप एक, एक इमेज बना के या फिर एक अपने शॉर्ट वीडियो बना के या वीडियो के माध्यम से कई तरीके से होते हैं, आप वोटिंग करवा सकते हैं कि लोगों की क्या है, या अगर आपके पास मीडिया माइक है तो तभी भी आप पब्लिक रिव्यू ले सकते हैं। लोगों की jaankari लेना बहुत ज़रूरी है, उससे आपके क्या है, पहचान होती है कि आप एक मीडिया पर, अगर आप एक बंद कमरे में बैठ के अगर आप Reporting करेंगे तो वहाँ आप नॉर्मली पर्सन कहला पाएंगे। अगर आप अधिकारी हैं या फिर आप किसी अच्छी लेवल पे हैं तो आप वहाँ पर किसी को jaankari दे रहे हैं वो ठीक है, लेकिन आप अगर किसी भी कोने में जाके Reporting करेंगे वहाँ मज़ा नहीं आता। जब तक आप समाज के बीच में नहीं निकलेंगे, जब तक आपको लोग नहीं जानेंगे कि भैया ये बंदा रिपोर्टर है, ये बंदा Reporting करता है, जब तक आपको नहीं पहचान हो पाएगी। वो पहचान होती है पब्लिक रिव्यू से। आप मीडिया माइक लें, मीडिया माइक नहीं है तो आप हमारी pragati Media से लें और मीडिया माइक के द्वारा ही पब्लिक रिव्यू आप लें। उसके बाद आता है अपना लास्ट में मत देना। जब भी पब्लिक रिव्यू ले रहे हैं तो अब सबसे लास्ट में फिर आप बोलें कि जो पब्लिक बोल रही है उनका क्या मत है, क्या है और आपकी क्या राय है, इस बारे में आप किसी पार्टी के खिलाफ ना बोलें, लेकिन जो समाज से सुधार से रिलेटेड है उससे रिलेटेड आप एक वीडियो बनाएं। हम जो आपको बता रहे हैं Reporting का, हम जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि हम एक news माइक से Reporting कैसे करते हैं, ये भी हम आपको एक वीडियो इसके लिए स्पेशल बनाएंगे, उसमें आपको और भी क्लियर हो जाएगा कि Reporting इंटरव्यू कैसे लेते हैं किसी का।
दोनों पार्टी कितना वर्क कर रही हैं, इस टॉपिक पे आपको कार्य करना हो तो आप दोनों के जितना भी काम है, जैसे सपोज एक इलाका ले लिया हमने, एक जिला ले लिया, जिले में अभी जो सरकार आई है उसने कितना काम किया है, पिछली सरकार ने कितना काम किया है, आगे आने वाली जो सरकार है, दोनों सरकारें कितना काम अपना बोल रही हैं, इस पर भी आप बता सकते हैं। जैसे अखिलेश यादव जी ने लैपटॉप बांटे थे, अभी बहुत सारी जो अपनी अपनी गवर्नमेंट है, जैसे मोबाइल बांट रही है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, सबका अपना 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 वर्क होता है, अपनी परफॉर्मेंस होती है लोगों के बीच में आने के लिए। आप बजट बता सकते हैं, दोनों पार्टियों का बजट बताना बहुत बड़ी बात हो जाती है, लोगों के मन में एक अच्छी उम्मीद आ जाती है। आप लोगों की जानकारी बता सकते हैं। बजट के लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए कोई भी पार्टी अपना बजट जल्दी नहीं बताएगी, आप उसके लिए एक पॉइंट ऑफ व्यू ले सकते हैं। जैसे उनकी खर्चा कितना हो रहा है, आप एक मोटा मोटा हिसाब लगा सकते हैं कि कोई भी आपके क्षेत्र का जो नेता है उसका कितना बजट है जो लोगों के सामने प्रेजेंट हो रहा है, और दोनों पार्टी में कौन स्ट्रोंग है, किसकी पावर ज़्यादा है। या एक होता है देखिए, कहते हैं कि जो पार्टी स्ट्रांग है वो स्ट्रांग ही रहेगी और जो नहीं स्ट्रांग है वो कितना भी हाथ पैर मार ले वो अपना नहीं, अपना, अपना डंडा या अपना झंडा नहीं लहरा पाती हैं। इसके बारे में भी आप एक कंपेयर बता सकते हैं, अपना ओपिनियन दे सकते हैं, पब्लिक का ओपिनियन दे सकते हैं, जो पब्लिक है उनका क्या ओपिनियन आ रहा है या पार्टी है उनका क्या ओपिनियन आ रहा है, इस पर भी आप अपनी एक राय बना के दे सकते हैं। रैली परफॉर्मेंस दे सकते हैं, जो भी रैली वगैरह हो रही है पार्टियों की, उनकी रैलियों में क्या हंगामा हो रहा है या किस तरह की रैली हुई है, कहाँ से कहाँ तक रैली गई है, रैली में क्या-क्या उन्होंने अपने लेक्चर्स दिए हैं, रैली में उन्होंने क्या-क्या बताया है, रैली में उन्होंने क्या-क्या परफॉर्मेंस दी है कि वो आगे अगर इलेक्शन जीत जाते हैं तो वो क्या-क्या करेंगे। अच्छा, मैंने एक चीज़ और देखी है रैली परफॉर्मेंस में कि स्टेज परफॉर्मेंस जो कोई होती है तो लोग ना ज़्यादातर क्या करते हैं कि वीडियो ना कोने से एकदम कोने पे, मतलब एकदम हट गए, जहाँ पे साउंड बॉक्स लगा वहाँ से वीडियो बना रहे हैं। आप ये बताइए, अगर मैं आपसे वीडियो में बात कर रहा हूँ, अगर मैं ऐसे करके बात कर, करूँ तो आपको कुछ भी आई थिंक कुछ भी क्लियर नहीं हो पाएगा। जो वीडियो बनाए आप, कोई भी अगर किसी नेता की या किसी की वीडियो बनाए, थोड़ा फेस टू फेस वीडियो बनाए। अगर आप फेस टू फेस नहीं है तो आप थोड़ा दूर जाके या आप उनके फ्रंट में वीडियो बनाएं। अगर आप इतना दूर जाके ना बनाएं कि साइड से कि एक साइड रिव्यू आ रहा है या साइड व्यू आ रहा है, उससे क्या है तो क्या होता है कि सामने जो देखता है उसको भी अच्छा नहीं लगता है और आ, सुनने वाले को भी नहीं अच्छा लगता है, और जो Reporting करता है, जो नीचे से मीडिया में जाता है, उनको भी अच्छा नहीं लगता है कि कैसे Reporting आई हुई है। आप लास्ट टॉपिक है हमारा लेडीज परफॉर्मेंस। आप महिलाओं का योगदान आप बता सकते हैं, बच्चों का या महिलाओं का, छोटे-छोटे बच्चों को अपने रैली में डालते हैं या महिला को क्या योगदान जा रहा है। दोस्तों इस पे हमने कुछ टॉपिक के ऊपर बताई है। अगर हम ये वीडियो अगर आपको मैं, अगर आपको मैं टॉपिक टू टॉपिक आकर आपको जानकारी देने लग जाऊँ तो शायद हो सकता है ये वीडियो हमारी तीन से चार घंटे की हो जाए, लेकिन अभी हमने आपको कुछ थोड़ी बहुत जानकारी दी है।
और अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है या आप अगर Reporting लाइन में अगर आप जा रहे हैं, अगर आपको Election Time में कोई भी चीज़ नहीं समझ में आ रही है, पहले आप ये वीडियो दो तीन बार देखें। अगर आपको जब भी कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो आप हमसे सलाह ले सकते हैं। हमारे जो भी हमारा संभव होगा हम आपको वह प्रयास करेंगे कि आप समाज के लिए एक समाज सुधारक बन सकें, आप एक अच्छे रिपोर्टर बन सकें और आप अपना एक प्रयास करते हुए समाज के लिए एक बेहतर कार्य कर सकें। धन्यवाद।